नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे बहुत ही प्यारी सी एक नेकलाइन बनाने का आसान सा तरीका। देखिए, जो मैं नेकलाइन आपके लिए लेकर के आया हूँ यहाँ पे बहुत ही सिंपल नेकलाइन है और बहुत ही अच्छी देखने में लगती है। इसके लिए हमने यहाँ पे ये लेस ली हुई है, इस तरीके की यहाँ पे लेस ली हुई है। आप देखोगे यहाँ पे मैंने फ्रंट बैक ये कटिंग किया हुआ है, ये ऊपर की साइड हमारा फ्रंट रहेगा, बैक साइड रहेगी नीचे की साइड, और यहाँ पे जो लेस है ये हमने मैच करती हुई लेस ली हुई है। इसी को यहाँ पे हमें अटैच करना है और बहुत ही प्यारी सी एक नेक लाइन बनानी है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें नेक लाइन की कटिंग करनी होगी। तो नेक लाइन की कटिंग करने के लिए हमने यहाँ पे ये बुकरम ली हुई है, बुकरम में से हमें कटिंग करनी है। जो हमें ब्रॉड लेंथ रखनी है ये रखेंगे हम यहाँ पे तीन इंच तक, ताकि हमारी छः इंच आ जाए। डीप लेंथ रखेंगे साढ़े सात इंच। अब यहाँ पे हमें सिंपल सी शेप डालनी है। सबसे पहले हम सीधी लाइन लगाएंगे इस तरीके से, इसके बाद यहाँ पे क्रॉस लगाएंगे। तो यहाँ पे ये हमारा स्वीट हार्ट नेक लाइन होगा। अब हमें बाहर की साइड एक निशान लगाना है सवा इंच का, इस तरीके से। यहाँ पे स्केल हमारा सवा इंच का है तो इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे लगा लेंगे। और नीचे की साइड यहाँ पे हम जो निशान लगाएंगे ये जितना हमारा यहाँ पे ये वाला निशान होता है उससे हाफ लगाएंगे। जैसे सवा इंच है तो सवा इंच का हम यहाँ पे हाफ करेंगे और वो निशान यहाँ पे लगाएंगे। देखिए सवा इंच हो जाता है और इसका हाफ हमारा यहाँ पे आएगा, तो ये निशान हम यहाँ पे लगा लेंगे। तो कहने का मतलब है आधा इंच से ये एक पॉइंट ज़्यादा है तो आधा इंच से एक पॉइंट यहाँ पे ज़्यादा इस तरीके से लगाते जाएंगे। अब ऊपर से जो हमें लेंथ रखनी है, ये देखिए ऊपर से जो लेंथ रखेंगे हम टोटल डिजाइनिंग की, ये हम फिफ्टीन एंड हाफ रखेंगे और यहाँ पे इस निशान को इस तरीके से लगा लेंगे और यहाँ पे नोक बना देंगे। तो इस तरीके की हमारी नेक लाइन होगी। इसी नेक लाइन के ऊपर हम यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, नेक लाइन हमने यहाँ पे कटिंग कर ली है और एक हमने यहाँ पे पीस ले लिया है। ये पीस आप देखोगे यहाँ पे थोड़ा एक्स्ट्रा है, क्योंकि ये एक्स्ट्रा हमने इसलिए रखा है, हमें करना है इसके ऊपर पिन्टेक्स का काम। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इस तरीके से क्रॉस करते हुए ऐसे यहाँ पे पिन्टेक्स का काम करेंगे। तो पूरे पीस में पिन्टेक्स का काम कर लेते हैं, फिर सीखेंगे इसको कैसे तैयार करना है। तो यहाँ पे इस तरीके से हमने फोल्ड लगाया है और यहाँ पे किनारी की लगाएंगे सिलाई। तो ये देखिए एक सिलाई हमने लगा ली है। अब हमें दूसरा पिन्टेक्स डालना है। तो यहाँ पे गैप आप अपनी मर्जी का रख सकते हो, कम ज़्यादा। मैं यहाँ पे तकरीबन पौना इंच का गैप रखूँगा।
तो ये देखिए दो पिन्टेक्स हमने यहाँ पे इस तरीके से डाल लिए हैं। अब हम इसी तरीके से पूरे पीस में यहाँ पे पिन्टेक्स का काम कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, एक साइड में हमने यहाँ पे पिन्टेक्स का काम अपना कंप्लीट कर लिया है। अब दूसरी साइड के लिए भी हम सेम ऐसे ही यहाँ पे फोल्डर लगाएंगे और यहाँ पे भी किनारे की सिलाई लगाते हुए इस तरीके का पिन्टेक्स डालेंगे। तो गैप जो है आपने बराबर लेना है और इस तरीके से यहाँ पे सिलाई लगाते जाना है। तो ये देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके के हमारे पिन्टेक्स बनते चले जाएंगे। तो पूरे पीस में मैं यहाँ पे पिन्टेक्स का काम कंप्लीट कर लेता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने इस तरीके से पिन्टेक्स का काम अपना कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद जो रॉन्ग साइड होती है इसके ऊपर हमने यहाँ पे नेक लाइन को कुछ इस तरीके से रखना है और नेक लाइन को पेस्ट कर लेना है। पेस्ट करने के बाद बाहर वाला जो कपड़ा होता है इसको भी हम यहाँ पे फोल्ड कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे इस तरीके से पेस्टिंग अपनी कंप्लीट कर ली है। आप देख रहे होंगे यहाँ पे बाहर वाला कपड़ा भी हमने फोल्ड कर लिया है। अब सीधी साइड देखेंगे तो कुछ इस तरीके से हमारी यहाँ पे नज़र आएगी। अब हमारे पास जो ये लेस है, हमें बाहर की साइड में यहाँ पे नीचे की साइड ऐसे रखते हुए इस लेस को अटैच करना है। किनारे की सिलाई से इस लेस को हम यहाँ पे अटैच करते जाएंगे। लेस लगाने के बाद अब हम यहाँ पे रॉन्ग साइड पे रखेंगे फ्रंट पे ऊपर इस तरीके से, और यहाँ पे नेक लाइन के साथ साथ में सिलाई लगाएंगे और उसको सीधी साइड पलटेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे नेक लाइन कर ली है रेडी और आप देख रहे होंगे ऊपर से हमने यहाँ पे तीन बटन भी लगाए हैं जो कि बहुत ही सुंदर लग रहे हैं और पूरी नेक लाइन हमने यहाँ पे तैयार करके आपको दिखाई है। यहाँ पे जो पिन्टेक्स का काम है बहुत ही खूबसूरत लग रहा है क्योंकि ये बिल्कुल अलग सी यूनिक सी डिजाइनिंग बन जाती है और रेडीमेड स्टाइल में भी बहुत ही पसंद की जाती है। तो दोस्तों आपके पास भी कोई भी प्रिंटेड कपड़ा हो, प्लेन कपड़ा हो, तो इस तरीके की डिजाइनिंग अगर आप करते हो तो बहुत ही अच्छी लगेगी। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।